पोई पेपसी भी पयापी, जन्दार नहीं है, नीपफू पढ़ता है, पदिन पढ़ता है, काला नवगत पढ़ता है, पेट की सफाई नमस्कार मैं रूपेश कुमार अनसुनी आवाज में आपका स्वागत है आज स्वाज जवर्दस्त में हम चर्चा करेंगे गन्य के जूस की गन्य का जूस आप लोग हर कोई पीता होगा और गरमी का मौसम है इस समय तरावट के लिए गन्य का जूस सरवुत्तम माना जाता है इसके अपने गुड़ हैं अपने दोस हैं जैसा कि हर चीज में होता है ये खतरनाग भी है और असरदार भी है। मैं मौझूद हूँ गदरपूर मार्केट में आज सनिवार का दिन है बाजार बंद है लेकिन गन्ने के इस ठीए पर कुछ व्यापारी बंधू भी है और अंसुनी आवाज का जब माईक निकला तो इतने तमाम सारे लोग इस जूस के ठेले पर जमा हो गए हैं। आपको बता दें। जिससे खून पतला हो जाता है तो जो लोग खून पतला करने की दवाईया ले रहे हैं वो अगर गन्ने का रस पीते हैं तो ये उनके लिए बहुत फायदे मंद होता है। और एक बहुत ही ये कहना चाहिए कि आजकल हर व्यक्ति मोटापे से परेशान हैं। तो जो लोग मोटापा कम करने की अभी कोशिश कर रहे हैं उनके लिए ये काफी ज्यादा फायदे मंद है। जो जन्ने का जूस बना रहे हैं पहले उनी से बाचीत कर लेते हैं। क्या कहेंगे। बिल्कुल रुबेश भाई अब गन्ना तो हमारे मतला हम से लेजिए हमारे पुराने पुर्वजों को लीजिए गन्ने के साथ सब लोग आए हैं। सब लोग निकले हैं। जब हमारा बचपन था, 45 साल के लगपा गया हैं। तो हम तो गन्ने खाया करते थे। घरों में गन्ने की खीर बना करती थी। मतलब मीठे में चीनी के जेगे गन्ने का प्रयोग होता था। अब बिलकुल होता था। और जो ताजा गुड उसमें खाया करते थे। आप तो यह खत्म होगया है हमारे यह जो गुड बना करता था। अब नहीं बनता है। तो वहाँ पर जाके ताजा गुड भी गन्ने का बना के आप गरम-गरम गुड को खाया करते थे। और निशी तोर पर गदरपुर में तो शुगर मिल भी थी, तिर पाठी जी आपको पुर्वांचल में तो गन्ने की खीर का बहुत गहरा रिस्ता है, है ना, तो क्या गन्ने की खीर खाए हुए कितना वक्त हो गया, ये बताई है, गन्ने की खीर हमारे हाँ, चैतर राम नौमी और ये सब तेवहारों में गन्ने की खीर, प्रशाद चढ़ाना, भोग लगाना, खाना, ऐसा कल्चर है पुराना, उसको कहीं कहीं पुर्वांचल में लोग रसियाओ कहते हैं, कहीं कहीं लोग बखीर कहते हैं, और गन्ना गोड से तो हम लोग बालेकाल से ही जुड़े हु गर्मी से बचाव के लिए, कन्ना बहुत ही स्वास्तकर और नावदारावट का सबसे महत्रपूर साधाना, बिल्कुल, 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 गर्मी में अगर नियमित रूप से हम गन्ने का सेवन करते हैं, तो एक तरीके से हमें डियाइडरेशन नहीं हो सकता, कोई गर आल फोलो कीजिए, आप हमको यूटूब पे भी सबस्क्राइब कर सकते हैं, और इस रिपोर्ट पर अपनी राय जरूर साजा कीजिए, क्योंकि आम तोर पर गन्ने का जूस ये खबर नहीं बन सकती, और मेरे सारे पत्रकार साथी जो या मौजूद हैं, वो भी बोले, आप किस पर लाइब करने आये हैं, मैंने का गन्ने के जूस पर आज बात होगी, क्योंकि हर चीज खबर है, जो जनता से जुड़ी हुई है, नए साथी लोग कुछ मौजूद है, आप लोग नई उम्र के लोग हैं, और आपके पास तो पीने के लिए बहुत कुछ है, अता तमा विख से पे हुआ को दोरिंगा का बनने के जूस को तरफा करता की और आगर पीने में अच्छा भी लगता और ये पूराने तैम लेकिन आज कल गन्ने के रस को पीने से डर भी लगता है अब वो समय चला गया अब उतना हाईजीनिक नहीं रहा है सब कुछ एक तो हमारे फचलों के अंदर जो है पेस्टिसाइट बहुत ज्यादा है तो अब इस गन्ने के अंदर भी बहुत सारा पेस्टिसाइट पॉंच च तपाई यहां गोविन भाई किया पैसे भी रहती है और धूबती भी जलाई है यहां बीच मेरे दिल्टी लेकिन अब क्योंकि मक्खी आ गई है अम मक्खियों का अतंक हमारे देश में काफी हो चुका है मक्खी कीड पतंगा इससे में बहुत ज्यादा है तो ऐसे में जरा आपकी अपनी बात बहुत जायज है लेकिन जो केमिकल हम पी रहे है किसी भी पेटार्ट के माढ़्य हमसंटे में किसी का नाम नहीं ले रहा हूं उनसे तो कम से कम साइद ये विदेशी कंपणईओं के जो पेटार्ट है कोका कोला पेप्सी हम तो नाम भी ले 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 लीrest पड़े की पतंगों से बजना पड़ेगा वरना हैजे का चांस भी इसी से ही बन चांस भी बन सकता है हाला कि बहुत साफ सपाई यहां पर रखी है गोरब भाई इधर आजाई आप लोग भी बात करते हैं और कितने रुपे का बेच रहे हैं आप गणने का जूसका किलाद 10 र गर जा पारे हैं तो तीन सो रुपे का तो लगवागा गन्नी हो जाता है तो लेकिन इसमें यह कि आप इसमें मौसम ठेंड़ा है इसलिए लोग कम आ रहे हैं डीजल और अन्य परदातों का खर्चे जादा है जादा खर्चा बढ़ गया है इसलिए आमदनी कम हो गई है करने करता है पेट की सपाई होती है और तागात आती है आकता है श्क दूर करती है अच्छा माता यह बताओ इसके घूस की खीर भी बनाई है निए निए अबनेट रही चूलेपर रखते एह चूले पर रखते है है उन्हें पेर पी श्ल मऩ निलता भी नहीं है गरम घर मिठाई बहुत बहुत खाई है याद बढ़े आते होंगे आज कल के बच्चे को तो पता ही नी कैसे बनती थी अगरी शाज ना दूद्ध दूद्ध करें रही इधर से आजब हमारी साज हमें दूद्ध देख रही हंडिया का पूर समय और मिठाइड देख रही तो खाय करें अच्छा अच् निसकों बहुत बहुत है जो है दनने बार आते हैं कौकि यह अलगी से mensenनिकडिया की टी कंट्रान पीटा जी आजाए करते थे पीटा जी अगर बेल की बात करें यहां पर तो बेल जो है जो इतना ठंडा होता है यह जूस मिठा भी और ठंडा भी कि यहां बंदे को लूज मोशन है तो उसमें भाई आप तो खुद ब्यापारी है और जो इस समय में बार बार जिकर कर रहा हू कहीं न कहीं इनका कारोबार फीका हो जाता है तो ऐसे में क्या संदेश देना चाहेंगे खास तोर पर यूवा पीडिकों कि आप भी यूवा है कि यह जो पुरातन चीज है हमारी गन्ये का जूस है और भी बहुत सारी जूस है जैसे बेल का जूस है उसके लिए कैसे लोग आकरसित हो तो मैं खुद मोश्टी यह करता हूं कि जब गर्मी के मोसम जब आ जाएगा तो मैं आगे ठीडा में लेता नहीं हूं भी नोर्माली पीता हूं लेकिंग जब गर्मी के मोसम आया तो जूस जूस जूरूर। बड़ा फलकी रखना लेकिन गन्ये का जूस से यह अब मेरे लिए इस पेसल यह करने का जूस बना दिया है गलाश मैं टेस्ट करते हैं कि इसका स्वाद किस तरीके से भिन्न है कदरपूर में थाने के बिलकुल बगल में यह गोविन भाई करने के चूस के दुकान लगाते हैं और यह 10 रुपे का गिलास चोटा गिलास और इ कहनँ जा रहा थे जतना लाब दायक है कहीँ ना कहीं जो है दुकानधरों के लापरवाई वी सामने आती है इन्होंने बहुत अच्छा काम कर रहा है पीछे कट्टा रखा हुए उतमें शाम को जितने भी स्कान जो है कंदिय कर दो लेकिन अमस्वảiakah दोए निएफ वहां प अच्छे तरीके से साथ में इन्होंने नीवू मिलाया है और नीवू भी आपके स्वाद के अनुसार है और पौधीना है क्योंकि पौधीना भी गर्मी में पेट के लिए और बहुत ही रामबाड का काम करता है तो नमक है मसाला इसमें अपना मसाला नोंने तयार किया है इसके पेट के लिए शेरी के लिए बहुत ठंड़ा और बहुत अच्छा है। उनको बड़ावा देना बहुत जरूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत नमस्कार। इस रिपोर्ट को जरूर साजा कीजिएगा। और लाइक कमेट हमको जरूर कीजिएगा।